हाय दोस्तों, कैसे हो आप? आज की इस वीडियो में बताने वाला कैसे आप आधार का पीडीएफ का पासवर्ड पता कर सकते हैं। अगर आप आधार कार्ड को डाउनलोड किए हैं तो उसको कैसे पासवर्ड, क्या पासवर्ड है उसको कैसे पता करेंगे, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहें, अगर पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, सबसे पहले आपको बता दूँ कैसे आधार कार्ड डाउनलोड किया जाता है। कितने लोगों को जैसे नहीं पता होगा तो पहले देख लेते हैं कि आधार कार्ड कैसे डाउनलोड किया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद बताऊँ कि उसका पासवर्ड कैसे निकाला जाता है। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, मोबाइल के ब्राउज़र में जाना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको सर्च करना है U I D A I. यहाँ पर ये यू आई डी ए आई जैसे सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए पहले नंबर पर ये वेबसाइट आ जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है, ठीक। जैसे इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है, या आप हिंदी भी अपने हिसाब से कोई भी लैंग्वेज आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, अब यहाँ पर से देखिए आपको यहाँ पर थोड़ा लोडिंग ले रहा है। अब उसके बाद देखिए आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर देखिए नीचे स्क्रॉल जैसे करेंगे तो यहाँ पर से देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ पर पूरा खोलने देते हैं पेज को पहले, तो पूरा पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए नीचे में जस्ट आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, देखिए नीचे में डाउनलोड आधार का, यहाँ गेट आधार का जो ऑप्शन दिख रहा है, इस यहाँ नीचे में दिख रहा होगा डाउनलोड आधार, ठीक है। इसमें आपको क्लिक करना है, ठीक। जैसे इसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से देखिए आपको सबसे पहले अब आपको यहाँ पर देखिए आधार नंबर डालना है। अगर आपका आधार कार्ड नहीं बन के आया तो आप इनरोलमेंट आईडी नंबर अगर आपके पास है तो आप यहाँ इनरोलमेंट आईडी नंबर भी डाल के निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आधार नंबर डालना है। इसके बाद आपको ये जो कैप्चा दिख रहा है इसमें आपको यहाँ पर फिल कर देना है, ठीक है। अगर आपको कैप्चा समझ नहीं आ रहा तो यहाँ पर देखिए रीलोड का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर क्लिक करके आप कैप्चा को यहाँ से देखिए आप चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए मैं आधार कार्ड पहले नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं कैप्चा डाल के अब सेंड ओटीपी में जैसे क्लिक करूँगा तो आपका अगर मोबाइल नंबर आधार से लिंक है तभी आपका यहाँ डाउनलोड होगा, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर देखिए आपके मोबाइल नंबर में एक तो ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। देखिए यहाँ पर एंटर ओटीपी में, तो यहाँ पर देखिए हमारा ओटीपी आ चुका है। अब यहाँ पर चलिए हम लोग डाल देते हैं ओटीपी को। तो यहाँ पर ओटीपी हम लोग डाल देते हैं। तो देखिए यहाँ पर ओटीपी मैं डाल दिया हूँ। अब इसके बाद आपको क्या करना है, वेरीफाई एंड डाउनलोड में आपको क्लिक करना है। जैसे इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपका देखिए आधार कार्ड है जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। इसके बाद बताऊँगा कैसे आप पासवर्ड को पता कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है, इसमें डाउनलोड में क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको प्रोफाइल सेक्शन में जाना है, ठीक है। अब यहाँ पर जहाँ पर आधार जो आधार डाउनलोड होगी यहाँ पर आने के बाद इसमें क्लिक करना है। जैसे इसमें क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर से देखिए आपको पासवर्ड पूछेगा, ठीक है। तो आप पासवर्ड कैसे बताना, देखिए अगर आपका देखिए देखिए जैसे आप जो सन में जैसे ईस्वी में जन्म लिए, जैसे मान के चलिए आप वन उन्नीस सौ छियानवे में जन्म लिए, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अपने नाम का देखिए जैसे चार अक्षर आपको डालना पड़ेगा। जैसे मान के चलिए आपको एग्जांपल बता रहा हूँ मैं, जैसे यहाँ पर मोहन हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मोहन जैसे मैं लिखा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए शो पासवर्ड में करता हूँ मैं, तो मोहन यहाँ पूरा नाम हो गया, देखिए मोहन। अब यहाँ पर देखिए आपको सिर्फ चार अक्षर लेना है, देखिए मोहन हो गया। अब इसके बाद देखिए जैसे मैं आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, इसमें कुछ भी आप जैसे आप कौन से ईस्वी में ये जन्म लिया था, जैसे मान के चलिए ये जन्म लिया था दो हज़ार पाँच में, जैसे मान के चलिए दो हज़ार पाँच लिख दिया यहाँ पर दो हज़ार पाँच, इस तरीके से जैसे लिखेंगे तब आपका पासवर्ड ये बन जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से चलिए मैं डाल के आपको दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पर देखिए आठ अंक का आपका पासवर्ड यहाँ पर होगा, तो आगे का आपको चार अंक लेना, अपना चार वर्ड लेना है आपको नाम का, और और आपको पीछे के लिए आपको क्या करना है, आपका जो ईस्वी में जन्म लिए थे उसका लास्ट का आपका डालना है, ठीक है। तो जैसे मैं डन करूँगा तो यहाँ से देखिए आपका जो आधार यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए आप आधार का पासवर्ड पता कर सकते हैं पीडीएफ का। तो कैसे लगा वीडियो का कमेंट्स करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, जय भारत।